हेलो स्टूडेंट्स आज हम करेंगे डारेक्ट रेट ओफ एजुकेशन की वर्कशीट नमबर 101 जिसका सब्जेक्ट है हिंदी और आज डेट है 5 नवंबर 2020 ये वर्कशीट क्लास 1 के बच्चों के लिए है तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की वर्कशीट बच्चों आप पर आपकी क्लास पहले से लिखी हुई है तो आपको अपना सेक्शन लिखना है और यहां पर लिखना है आपको अपने टीचर का नेम प्यारे बच्चों कैसे हैं आप सब आईए आज हम चित्र अंताक्षरी खेलते हैं पहले हम चित्रों को पहचान कर उनके नाम बोलेंगे फिर चित्र के नाम की पहली आवाज से कुछ और नए शब्द जोड़ेंगे शुरू करो अंताक्षरी लेकर अपना नाम पढ़ने लिखने के लिए करते हैं कुछ काम जैसे भोसे भवन, भोसे भगत, भोसे भरना, भोसे भगोना तो चलिए बच्चो अब हम भी इस अंताक्षरी को आगे बढ़ाते हुए भोसे शब्द लिखते हैं भोसे भगत, भोसे भला, भोसे भजन अब ऐसे ही आपको इस अंताक्षरी को आगे बढ़ाना है और भोसे शुरू होने वाले शब्द लिखने हैं प्रश्न दो, बच्चो अब आपकी बारी चित्रों को पहचानिए और उनके नाम की पहली आवाज से शुरू होने वाले और भी शब्द सोचिए अब भी बारी चित्रों को आपको आपको पहचानिए और उनके नाम की पहली आवाज से शुरू होने वाले कुछ और शब्द भी लिखने हैं और किसी एक शब्द का चित्र अपनी कौपी में भी बनाना है देखिए सबसे पहले है धन धन धनिया धनिया धक्का धक्का तो आपने देखा कि यहाँ पर जो भी शब्द है वो धा से शुरू हो रहे हैं किस से शुरू हो रहे हैं धा से शुरू हो रहे हैं तो अब हमें इ आगे बढ़ाते हुए और भी शब्द सोचने हैं तो बताईए धसे और क्या हो सकता है धसे धनुश क्या हो सकता है धनुश तो हम यहां लेक देंगे धनुश ऐसे ही आपको और भी शब्द सोचने हैं तो अगला है हल्वा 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 हल्दी हल्दी हरा हरा तो बच्चों इन शब्दों की पहली आवाज ह ह ह ह ह ह ह ह ह अब आपको एक और शब्द इससे सोचना है और उसका चित्र बनाना है तो ह से हाथ ह से हाथ तो हम यहा लिक देंगे हाथ अगला देखिए फल फसल फवारा तो बच्चों इन शब्दों की पहली आवाज क्या ह ह ह ह ह ह ह ह अब आपको फ आवाज से शुरू होने वाला शब्द यहाँ पर लिखना है और उसका चित्र भी बनाना है तो यह आपको खुद से करना होगा प्रश्न तीन चलो अब रंगों के साथ कुछ मज़ेदार काम करे दिये गए अक्षरों को पहचान कर उनसे शुरू होने वाले चित्रों में रंग भरे तो बच्चों नीची आपको कुछ अक्षर दिये गए हैं आपको इन अक्षरों को पहचानना है और इनसे शुरू होने वाले चित्रों में रंग भरना है तो चलिए आएए देखते हैं हमें यहाँ पर दिया हुआ है फ, भ, ध, और ह अक्षर आपको इन अक्षरों को अपनी कॉपी में लिखकर अभ्यास भी करना है पहला अक्षर है फ, फ, तो फ से शुरू होने वाले चित्रों को पहचानिए और उसमें रंग भरिए तो फ से फूल, फ से फूल, तो यह किस से शुरू हो रहा है, फ से शुरू हो रहा है तो आपको क्या करना है इसमें, रंग भरना है, आगे देखिए, क्या यह फ से शुरू हो रहा है, नहीं, यह तो बोतल है, तो यह ब से शुरू हो रहा है अगला देखिए, फल, फल, तो ये किस से शुरू हो रहा है, फ से शुरू हो रहा है, इसलिए आपको इसमें रंग भढ़ना होगा अगला अक्षर देखिए, भ, भ, भ से भालू, तो ये भ से शुरू हो रहा है, तो आपको इसमें रंग भढ़ना होगा ऐसे ही भुसे भिंडी भुसे भिंडी तो भिंडी भी किससे शुरू हो रही है भुसे शुरू हो रही है तो इसलिए आपको इसमें भी रंग भरना होगा और अगला है पतंग तो क्या पतंग भुसे शुरू हो रहा है नहीं तो इसमें आप रंग नहीं भरेंगे अगला अक् चित्र है वो किसका है घर का किसका है घर का तो क्या ये धर की आवास से शुरू होता है नहीं इसलिए हम इसमें रंग नहीं भरेंगे दूसरा चित्र है धनुष का किसका है धनुष का तो ये कौनसी आवास से शुरू होता है ये शुरू होता है धर की आवास से तो अब हम इस चर्खी का किसका है चर्खी का तो क्या ये धा से शुरू होता है नहीं तो इसलिए हम इसमें भी रंग नहीं भरेंगे अगला अक्षर है ह क्या है ह अब आपको ये देखना है कि ह अक्षर से शुरू होने वाले कौन से चित्रे हां पर है और उसमें आपको खुद से रंग भरन होगा इसी के साथ आपकी आज की वर्कशीट कम्प्लीट होती है